हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ अब दूस्समाद और आप देख रहे हैं इस्टेडी पाइंड यूटूब चेनल में आपका सवागत है और आज हम लोग बात करने वाले एक्सरसाइज 8.2 का 3 नमर कोश्चन से तो चलिए देखते हैं 3 नमर कोश्चन क्या है यदि 10 A परस B बरावर रूट 3 तथा 10 A माइनस B बरावर एक बटे रूट 3 तो A और B का ऐसा मान ग्याद करना है कि A और अगर B को जोड देंगे तो 0 से बड़ा होगा और 90 से छोटा या 90 भी हो सकता है आगे फिर का रहा है कि A और B मैं A का मान बड़ा हो और B का मान छोटा हो तो चलिए देखते हैं कोश्चन है 10 A पलस B बरावर रूट 3 अब 10 A पलस B बरावर रूट 3 है तो ये रूट 3 10 कितना डिगरी का मान रूट 3 है उसको लिखेंगे अब 10 में देखते हैं यह 10 है और root 3 कहां है तो 10 60 degree का मान root 3 होता है तो हम इसको इस तरह लिख सकते हैं 10 A plus B बराबर root 3 के जगा 10 60 degree लिख सकते हैं अब यहां 10 और 10 को काट देंगे, दोनों side अगर बराबर हो तो काट सकते हैं तो यहाँ बच गया a plus b बराबर 60, इसको हम समीकरण 1 लिख देंगे, equation 1, आगे का रहा है कि 10 a minus b बराबर 1 बटे root 3, अब यहाँ है 10, 10 लिख दिए, a minus b बराबर, 10 कितना डिगरी का मान 1 बटे root 3 होता है, तो यह 10 है और 1 बटे root 3 यहाँ है, 10 30 डिगरी का मान 1 बटे root 3 होता है, तो 10, एक बटे root 3 के जगा हम 10 30 डिगरी रख देंगे, तो यहाँ 10 30 डिगरी रख देंगे, अब इसको अगर इसके साथ काड़ देंगे, तो यहाँ बच जाएगा a minus b बराबर 30 डिगरी, इसको लिखेंगे समीकरण 2, अब लिखेंगे समीकरण 1 और 2 से, आप exercise 3.1 से 3.6 के बीच में 2 चरवाले रेखिक समीकरण के बारे में पढ़ चुके हैं, उसमें से, एक था सबसे पहले गराफ विदी से, दूसरा है, पर तिस्थापन तिसरा है, विलोपन और आगे है वजर गुनन, तो इसमें से हम, यह जो question है, उसको हम विलोपन विदी स 3.6 के बीच में हैं, आप पढ़ चुके हैं, तो चलिए देखते हैं, विलोपन विदी से, किसे इसको हल करते हैं, समीकरण 1 और 2 से, तो दोनों को एक ही जगह लिखेंगे, A पलस B बराबर 60 है, और 1 है, A माइनस B बराबर 30, अब इसमें यहां कुछ नहीं, इसका मतलब पलस है, तो उसका उल्टा होता है, तो माइनस लिखेंगे, यहां माइनस है, तो उसका उल्टा पलस होगा, यहां कुछ नहीं, पलस है, इसलिए माइनस होगा, अब A में A को अगर घटाएंगे, तो 0 हो जाएगा, कट जाएगा, B में B को अगर जोड देंगे, तो 2 B होगा, और 60 में अगर 30 को घटाएंगे तो 30 होगा तो B बराबर करेंगे 30 बटे 2 इसको काड़ देंगे तो B बराबर हो जाएगा 15 अब यहां लिखेंगे B का मान एक में रखने पर 2 में अभी रख सकते हैं लिकिन नियम एक में है तो इसलिए एक में रखेंगे एक में रखने पर अब समीकरन एक क्या है समीकरन एक है A पलस B बराबर 60 तो यहां लिखेंगे A पलस B बराबर 60 A, A लिख दिए, plus B, B का मान 15 है, यहां 15 लिख दिए, बराबर 60 डिगरी, यहां भी डिगरी लिख सकते हैं, अब A बराबर 60, 60 लिख दिए, अब यहां पलस है, तो उधर जाके माइनस हो जाएगा, माइनस 15, तो A बराबर इसमें से इसको गटाएंगे, 45 होगा, यहां भी 45 होगा, और B का मान 15 होगा, चलिए अब चार नमर कुशन देखते हैं, चार नमर में 5 कुशन है, एक नमर कुशन है, चार नमर का, कह रहा है, साइन A पलस B बराबर, साइन A पलस चलिए अब चार नमर कुशन देखते हैं, चार नमर कुशन में है, निमने में से कौन से कथन स सत्य हैं और कौन अस्ध्यद तो एक नुमर कुशं साइन A पलस B बराबर साइन A कॉस B पलस कॉस A साइन B और यहां लिखा हुआ है कि साइन A पलस B होता है इसलिए यह गलत है क्या संभव है हो भी सकता है क्या तो चलिए पहले एक चेक करके दिखाते हैं साइन A का मान हम कुछ रखते हैं जैसे 30 रख दी पलस B का भी मान अगर 30 रखे तो बराबर यहां साइन A का मान 30 रखेंगे पलस साइन B का भी मान 30 रखेंगे और दोनों साइट देखेंगे कि दोनों का मान बराबर है की नहीं अब साइन और 30-30 60 होगा तो साइन 60 होगा तो मैं लिख सकते हैं साइन 60 बराबर साइन 30 डिगरी पलस साइन 30 डिगरी अब sin 60 degree का मान root 3 बटे 2 होता है बराबर अब sin 30 का मान अब ये है sin और 30 का मान 1 बटे 2 1 बटे 2 पलस यहां भी 1 बटे 2 है तो यहां root 3 बटे 2 हुआ बराबर 1 बटे 2 1 बटे 2 1 बटे 2 का मतलब आधा और आधा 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 जोड़ देंगे कितना होगा एक तो दोनों साइड बराबर नहीं है इसी लिए sin A पलस B बराबर sin A पलस sin B नहीं हो सकता है इसका फर्मूला sin A पलस B का है sin A cos B cos A sin B होता है उसके बाद दुसरा नमर क्रूशन देखते हैं दुसरा नमर में है theta में विर्दी होने के साथ sin theta के मान में भी विर्दी होती है करा theta का मन जैसे जैसे हम बढ़ाते जाएंगे तो क्या sin theta का भी मान बढ़ते जाएगा तो चलिए देखते हैं ये है theta का मान 0, 30, 45, 60, 90 अब देखते हैं जैसे ही हम 0 से 30 किए theta का मान बढ़ा दिये तो मेरा sin theta का भी मान बढ़ गया फिर आगे करा 45 यहां था 1 बटे 2 और 45 डिग्री में है 1 बटे 2 तो जैसे यहां 1 बटे 2 है आगे जाके 1 बटे 2 हो गया तो फिर मान बढ़ रहा है फिर आगे करा रूर 3 बटे 2 फिर आगे है 1 तो जैसे जैसे हम theta का मान में विर्दी कर रहे है उसी तरह से sin theta का भी मान में विर्दी हो रही है तो यह सत्य है यह सही है आगे करा है theta में विर्दी होने के साथ cos theta के मान में विर्दी होती है और यहां हम सारनी से जाने जैसे जैसे थीटा का मान में विर्धी करते हैं उस तरह से कॉस थीटा का मान में हास होता है कमी होती है इसलिए ये गलत है आगे कह रहा है थीटा के सभी मानों के लिए साइन थीटा बराबर कॉस थीटा होता है बिल्कुल नहीं साइन थीटा यहां cos 0 अब sin 0 degree कमान देखते हैं sin 0 degree कमान 0 है बराबर cos 0 कमान देखते हैं cos 0 कमान एक है दोनों साइड बराबर नहीं है इसलिए यह सब के लिए लागो नहीं होता है सिर्फ इस सिर्फ यह 45 डिगरी के लिए लागो है जैसे sin 45 डिगरी रख दिये बराबर कॉस 45 अब साइन 45 का विमान एक बटे रूट 2 है और कॉस 45 का विमान एक बटे रूट 2 है तो ये सब के लिए नहीं है सिर्फ और सिर्फ साइन 45 डिग्री 45 डिग्री के लिए है जो साइन 45 और कॉस 45 का मान बराबर होगा तो ये भी सब के लिए नहीं है इसलिए गलत होगा आगे कह रहा है कि कौट A पर A का मान अगर 0 रखा जाए तो कह रहा है कौट A परिभासित नहीं है इसका मतलब अपरिभासित है परिभासित नहीं का मतलब अपरिभासित है तो कह रहा है कोट A का मान अगर 0 रखा जाए तो ये है कोट और कह रहा है कोट A का मान 0 रखा जाए तो कह रहा है अब परिभासित होता है परिभासित नहीं होता है और यहां भी कह रहा है कि अब परिभासित होता है इसलिए ये सही है सत्य है